Hello everyone, welcome back to our channel. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है gk24 official YouTube channel पर। आज की जो ये वीडियो है ना, आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगने वाली है, क्योंकि आपको पता है कि जियोपॉलिटिकल एरेना में हमने बहुत सारी वॉर्स देखी और बीते कुछ सालों में तो कुछ ही ज्यादा ही वॉर हमें देखने को मिल रही है। क्योंकि सबसे पहले हमें वॉर जो देखने को मिली थी वो थी रशिया और यूक्रेन के बारे में, जहां पे हमने देखा कि कैसे रशिया ने यूक्रेन पे अटैक किया, पूरी इकोनॉमी को डिस्ट्रॉय कर दिया। तो हम काफी इस वॉर को देख ही रहे थे। जैसे ही वॉर खत्म होती है इससे हम उभरते हैं कि हम दूसरी वॉर देखते हैं, और वो थी इसराइल और हमास के बीच में। इसराइल ने जैसे मतलब हमास ने जैसे अटैक किया इसराइल के ऊपर और काउंटर करता है इसराइल, और ऐसा काउंटर करता है कि वो अभी तक भी चलता आ रहा है, यानी दो महीने से भी ज्यादा ऊपर हो चुका है, लेकिन फिर भी जो है अभी तक ये वॉर पूरी तरीके से नहीं रुकी है। तो यहाँ पे हमने दूसरी वॉर देखी इसराइल और हमास के बीच में। अब ये वॉर खत्म भी नहीं हुई थी, हम इससे थोड़ा सा ओवरकम कर ही रहे थे कि हमने अब तीसरी वॉर के बारे में सुन लिया। देयर इज अ न्यूज कि जहां पे ये बात हो रही है कि दो कंट्रीज के बीच में अब जो है तीसरी वॉर छिड़ सकती है, और वो जो वॉर छिड़ सकती है वो है North Korea और South Korea के बीच में। अब आप ये दोनों कंट्रीज से काफी ज्यादा फेमिलियर होंगे, और अगर नहीं है तो मैं आपको कुछ कुछ चीजें बता देता हूं जिससे आप समझ जाएंगे। North Korea को आप जानते हैं इसकी कड़ी जो एक तरीके से बंदिशें हैं उसकी वजह से आपको बहुत सारी ऐसी यूट्यूब पे वीडियोस मिल जाएंगे जहां पे ये लोग बताते हुए मिलेंगे कि North Korea में अगर आप एक बार एंटर हो जाते हो तो आप दोबारा वहां से नहीं निकल सकते, या North Korea के जो कानून है वो दुनिया के सभी कानूनों से बिल्कुल अलग है, बहुत ज्यादा यूनिक है और बहुत ज्यादा सख्त है। तो आपको ऐसी चीजें यहाँ से देखने को मिलेगी और इसी वजह से North Korea जो है हम लोग इसको अच्छे से जानते हैं। बात करें South Korea की, तो South Korea में आपको पता है के ड्रामा बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है। इंडियन गर्ल्स की अगर स्पेसिफिकली मैं बात करूं तो वो बहुत बड़ी फैन होती है के ड्रामा की, जो कोरियन ड्रामा है उसका, ठीक है। तो इस वजह से जो है South Korea को हम जानते हैं। लेकिन South Korea जो है रिसेंटली इसलिए भी न्यूज में बना हुआ है क्योंकि इंडिया के अगेंस्ट जो है रेसिज्म यहाँ पे बहुत ज्यादा बढ़, बढ़ चुका है। यहाँ पे इस लेवल का बढ़ चुका है कि ये लोग इंडियंस को रेस्टोरेंट में आने से भी मना कर देते हैं because of racism, because of colour skin, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीजें देखने को मिल रही है। तो जिसको भी के फीवर है आई गेस उसको एक बार सोचना चाहिए कि ये कंट्री हमारे लोगों के साथ कैसे कर रही है, कैसे बिहेव कर रही है। तो एनीवे, तो यहाँ पे North Korea और South Korea के बीच में जो है वॉर की पॉसिबिलिटी है। अब वो कैसे, आओ जानते हैं। देखो, North Korea जो है फिलहाल किम जोंग उन ये कहते हैं कि अब वो रीयूनिफिकेशन के बारे में बिल्कुल नहीं सोचते। रीयूनिफिकेशन क्या है मैं भी आपको बताऊंगा। यहाँ पे किम जोंग उन कहते हैं कि अब वो 2024 के अंदर तीन सैटेलाइट जो है लॉन्च करेंगे अगेंस्ट South Korea. अब बात करते हैं रीयूनिफिकेशन क्या है। देखो, रीयूनिफिकेशन का मतलब ये है एक होना। रीयूनिफिकेशन जैसा कि आपको यहाँ पे नाम में देखने को मिलता है कि मतलब किन्हीं दो चीजों को फिर से यूनाइट करने की बातें की जा रही हैं।
अब यहाँ पे आप दो कंट्रीज देख सकते हो, एक है North Korea और दूसरी है South Korea. पहले के टाइम पे अगर मैं 1945 से पहले की बात करूं, ठीक है, 1945 से पहले की मैं बात करूं, तो ये जो पूरा कोरियन पेनिनसुलर था ना, वो एक ही यूनिट हुआ करता था, एक सिंगल यूनिट। लेकिन 1945 के बाद ये जो है डिवाइड हो गया, दो कंट्रीज बन गई, ठीक है, जिसको बोला जाने लगा North Korea और South Korea, और जो डिवाइड करती है लाइन इसको बोला जाने लगा थर्टी एट्थ पैरेलल। तो यहाँ पे ये जो है डिवीजन देखने को मिला। आखिरी डिवीजन हुआ कैसे वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा वीडियो में। लेकिन यहाँ पे जो है दोनों कंट्रीज अलग हो चुकी थी। अब दोनों कंट्रीज के जो आप लोग देखोगे ना, वो इतने सिमिलर दिखते हैं कि आप पहचान ही नहीं पाओगे। जैसे अगर आप इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में एग्जाम्पल लो तो आपको पता है कि इंडिया के लोग और पाकिस्तान के लोग दोनों सिमिलर ही दिखते हैं देखने में, कोई भी डिफरेंस आप बता नहीं सकते। लेकिन जितना सिमिलर आपको इंडियन और पाकिस्तानी लगते हैं, उससे कहीं ज्यादा सिमिलैरिटी आपको नॉर्थ कोरियन और साउथ कोरियन में देखने को मिल जाएगी, because of single land mass. ये दोनों एक ही लैंड मास है, सिर्फ एक सिंगल बॉर्डर है जो इनको डिवाइड करती है। तो यहाँ पर रीयूनिफिकेशन की बात चल रही थी कि भाई इन दोनों कंट्रीज को एक ही कर दिया जाए, ये बॉर्डर को मिटा दिया जाए, जिससे कि क्या हो कि पूरे ईस्टर्न जो ईस्ट एशिया है वहां पे शांति बनी रहे। अब जो है लेकिन North Korea के जो किम जोंग उन है वो उन्होंने साफ साफ मना कर दिया है। वो बोलते हैं कि अब हम रीयूनिफिकेशन नहीं करेंगे, हमें नहीं जुड़ना South Korea के साथ। इनफैक्ट इन्होंने तो ये भी बोल दिया कि हम तीन मोर सैटेलाइट्स यानी कि थ्री मोर सैटेलाइट जो है वो हम लॉन्च करेंगे, स्पाई सैटेलाइट्स बेसिकली जो जासूसी करेगी किसकी, South Korea की, और हम जो है न्यूक्लियर मटेरियल तैयार कर रहे हैं अगेंस्ट South Korea इन 2024। इसका साफ साफ क्लियर इंडिकेशन यही है कि ये लोग वॉर करना चाहते हैं। और यहाँ पे किम जोंग उन ये कहते हुए दिखे कि वॉर इज इनेविटेबल। इनेविटेबल का मतलब होता है कि कोई चीज जब हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है ना, तो हम उसको कहते हैं इनेविटेबल, कि अब उसको टालना बिल्कुल ना के बराबर ही है, वो बहुत ही ज्यादा जरूरी है होना। तो यहाँ पे ये वॉर के लिए कहते हैं कि वॉर इज इनेविटेबल, कि हम जो है अब लड़ाई तो होनी ही होनी है। इनके कहने का साफ-साफ मतलब ये है, ठीक है। अब देखो अगर आप इंडिया का मैप देखोगे तो आपको इंडिया दिख रहा है रेड कलर में, ये रहा हमारा प्यारा भारत। और प्यारे भारत के अगर आप ईस्टर्न में जाओगे, ठीक है, ईस्टर्न साइड में, तो आप यहाँ पे चलोगे तो यहाँ पे आप देखोगे ये जो दो कंट्री है, ये है आपका North Korea, ये है South Korea और ये है आपका जापान, ठीक है। तो ये चीज आपने देख ली। अब थोड़ा सा जूम आउट करते हैं तो ये जूम होके आपको मिल जाता है North Korea and South Korea. तो देखो पहले क्या था कि मैंने अभी आपको बताया कि 1945 के अंदर क्या हुआ था कि इसके बाद से 1945 के बाद से ये जो है दो कंट्रीज में डिवाइड हो गया, लेकिन इससे पहले ये एक ही यूनिट हुआ करता था जिसको हम कोरियन पेनिनसुलर बोला करते थे। लेकिन 1945 से पहले क्या हुआ कि मतलब 1945 के बाद क्या हुआ कि जापान जो है worldwar2 के अंदर हार गया था। जापान जो है worldwar2 के अंदर हार गया था और उन्होंने उसने क्या किया था कि उसने कोरिया पे कब्जा कर लिया था। यहाँ पे देखो जापान ऑक्यूपाइज कोरिया। जापान ने क्या किया था, देखो आप ये मैप देख सकते हो, ये है North Korea, ये है South Korea. South Korea में अगर आप नीचे देखोगे ना ये वाला पोर्शन, ये आपका जापान है।
ठीक है। तो अब यहाँ पे जापान ने क्या किया था, क्योंकि इसके बहुत क्लोज था तो उन्होंने क्या किया था, South Korea पे कब्जा कर लिया था। और जो North Korea था ना, इसको जो है यूएसएसआर में ये मिल गया था। यहाँ पे आप रशिया देख रहे हो, तो रशिया को पहले क्या बोला जाता था, यूएसएसआर, तो ये यूएसएसआर का पार्ट माना, मान लिया गया। तो यहाँ पे जो यूएसएसआर ने उसने अपनी नीतियां यहाँ पे इंपोज कर दी और जापान ने यहाँ पे इंपोज कर दी। तो कहीं ना कहीं इस वजह से ही क्या हुआ कि डिवीजन वहां पे आने लगा। और फिर 1945 के बाद जो है काफी सारी चीजें बदल गई यहाँ पे, और ये जो है दो कंट्रीज के अंदर डिवाइड हो गया। और तब जो है उसके बाद से अभी तक जो है ये चीजें चल रही थी कि क्योंकि दोनों कंट्रीज एक ही लैंडमास का पार्ट है, दोनों एक ही है, तो इसको एक तरीके से यूनाइट करने की बातें की जा रही थी। और बहुत सारी कंट्रीज ने एक जो है कॉन्सेप्ट लेकर आई जिसको कहा जाने लगा कोरियन यूनिफिकेशन फ्लैग, ठीक है, यानी कि कोरिया को क्या करा जाए, एक करा जाए। तो यहाँ पे ये जो है प्रस्ताव रखा गया, बहुत सारी कंट्रीज ने इसमें साथ दिया और यहाँ पे ये बोला गया कि भाई इन दोनों को एक कर दो, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे वॉर नहीं छिड़नी चाहिए या फिर दोनों में लड़ाई नहीं होनी चाहिए ऐसी। और आपको पता है कि दोनों जो कंट्रीज है North Korea and South Korea, यहाँ के जो लोग हैं वो भी एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं, अनलाइक इंडिया एंड पाकिस्तान कि अगर हमसे कोई बोले कि आपको पाकिस्तान के साथ मिला दिया जाए तो शायद ही हम इंडियंस मानेंगे इस चीज़ के साथ, मतलब खुश होंगे कि हमें पाकिस्तान के साथ मिला दिया जाए, because we are fulfilled, we are happy alone, ठीक है, हमें नहीं चाहिए, तो हम लोग एक तरीके से खुश हैं। और सेम चीज़ पाकिस्तान के साथ भी होती होगी। तो फिलहाल कहने का मतलब ये कि लोगों के बीच में भी जो है द्वेष की भावना कहीं ना कहीं होती है, लेकिन North Korea and South Korea में ऐसा नहीं है। वहां की सिर्फ गवर्नमेंट जो है वो डिवीजन बेसिस पे जो है चीजें करती है, लेकिन लोगों के बीच में आज भी आप देखोगे तो ऐसी चीजें कि लोग जो है वहां पे साथ रहना चाहते हैं। इनफैक्ट यहाँ पे जो लोग रहते हैं उनके रिलेटिव्स यहाँ पे भी रहते हैं, ठीक है। North Korea में जो रिलेटिव्स रहते हैं उनके कजन्स वगैरह आपको South Korea में देखने को मिल जाएंगे। तो इस वजह से क्या है कि लोग भी चाहते हैं कि वो दोनों एक साथ रहें। अब आप सोच रहे होंगे कि शायद ये तो बहुत ही मुश्किल है ऐसा हो पाना, क्योंकि दोनों कंट्रीज काफी एक तरीके से कट्टर दुश्मन बनी पड़ी है। तो ऐसा नहीं है। देखो North Korea और South Korea जो है बहुत टाइम से प्लान कर रही थी कि वो एक होंगी। इनफैक्ट 1990 एशियन गेम्स के अंदर तो ये तक डिसाइड हो गया था कि हम एक ही फ्लैग को जो है रेज करेंगे to play the Asian Games, मतलब एक ही फ्लैग रिप्रेजेंट करेगा North Korea और South Korea को। तो अब आप सोच रहे हो कि दोस्ती कितनी गहरी हो चुकी है यहाँ पे। अगर मैं आपको अभी हम इंडिया एंड पाकिस्तान का एग्जाम्पल ले रहे हैं, अगर मैं आपको ये बोलूं कि इंडिया एंड पाकिस्तान किसी एक मैच में खेल रही है और वो भी एक ही फ्लैग के साथ, तो ऐसा पॉसिबल आई गेस नहीं है, बिल्कुल नहीं है, प्रैक्टिकली नहीं है। तो ये चीज आप सोच के देखो कि North Korea South Korea इस चीज के लिए रेडी हो गई थी। तो यहाँ पे इस लेवल तक जो है बातें पहुंच चुकी थी, लेकिन अब जो है फिलहाल ऐसा कुछ नहीं देखा जा रहा है। किम जोंग उन ने सीधा सीधा वार्निंग दे दी है North Korea को कि अब वो तैयार रहे वॉर के लिए, क्योंकि अब वो न्यूक्लियर आर्सेनल जो है वो बना रहे हैं 2024 के अंदर, और वो ये कह रहे हैं कि हम जो है वॉर कभी भी स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हो आप, war can break out at any time, North Korea was to launch more spy satellite, produce more nuclear material in 2024। तो यहाँ पे वॉर कभी भी स्टार्ट हो सकता है, ऐसा किसका कहना है, किम जोंग उन का। और ऐसा इनका कहना इसलिए क्योंकि इन्होंने ये बोला है कि जो South Korea है, ठीक है, वो किसके साथ मिल चुका है, वो अमेरिका के साथ बिल्कुल मिल चुका है और ये जो है चाहते हैं हमारे से युद्ध करना। ये कौन बोल रहा है, North Korea बोल रहा है कि South Korea is already with America and they want to attack us. तो हम भी क्या करेंगे कि अब जो है यहाँ पे बिल्कुल तैयार बैठे हैं अटैक करने के लिए और हमारी तरफ से जो है अभी स्पाई सैटेलाइट्स भेजी जाएंगी और ये वॉर जो है इनेविटेबल बन चुका है। तो यहाँ पे इस तरीके की चीजें जो है North Korea से देखने को मिल रही है। अब अगर आप जो है थोड़ा सा देखोगे ना, मतलब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन तो जरूर आ रहा होगा कि इन दोनों में से पावरफुल कौन है, North Korea है South Korea. तो देखो पावरफुल के मामले में अगर देखोगे मिलिट्री वाइज तो South Korea काफी पावरफुल है, लेकिन North Korea भी कम नहीं है। North Korea के अगर आज आप पॉपुलेशन देखोगे वो करीब है दो करोड़, ठीक है, लेकिन South Korea के करीब पांच करोड़ के करीब पॉपुलेशन है, लेकिन दो करोड़ भी कम नहीं है। अगर मान लो North Korea ने अटैक किया South Korea पर, ठीक है, तो जो South Korea में इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट है, इतनी सारी कंपनीज है, उन सभी को रिलोकेट करना पड़ेगा। यहाँ पे जो इनकी जो इकोनॉमी इतनी अच्छे से अभी चल रही है वो सारी की सारी डिस्ट्रॉय हो जाएगी और दोबारा से इकोनॉमी को बिल्ड कर पाने में कितना मुश्किल लगता है ये आप यूएसएस मतलब रशिया और यूक्रेन वॉर में देख ही चुके हो। तो काफी बड़ी प्रॉब्लम होगी। इनफैक्ट जो यहाँ पे वॉर अगर मान लो दोनों कंट्रीज के बीच में होता है, तो अभी तक आपने देखा रशिया और यूक्रेन के वॉर या फिर इसराइल और हमास के वॉर से, तो उसमें जितना डैमेज नहीं हुआ ना इकोनॉमी, वर्ल्ड इकोनॉमी को, उससे ज्यादा कहीं डैमेज इन दोनों की वॉर की वजह से हो सकता है अगर इन केस फ्यूचर में वॉर होती है तो, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीजें देखने को मिलेगी। लेकिन खैर जो भी होगा फ्यूचर में वो मैं आप तक अपडेट तो पहुंचाऊंगा ही, वीडियो के माध्यम से मैं वीडियो लेकर आऊंगा, जो भी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ये बात तो तय है कि दो हज़ार चौबीस में अब ये दोनों कंट्रीज जो है न्यूज़ में काफ़ी बनी रहेंगी, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, कुछ नया जानने को मिला होगा। और अगर ऐसी बात है तो बिल्कुल मेरे को कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना आपका अपना ओपिनियन कि ये जो है पूरे इस वॉर के ऊपर या पॉसिबिलिटी ऑफ वॉर के ऊपर क्या आप सोचते हैं, क्या आपकी राय है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना सो that आप आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना करें। दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को सो that उनको भी जानने का मौका मिले कि उनके आसपास वाली कंट्रीज में क्या चल रहा है, ठीक है। और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आप gk24 application को डाउनलोड जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इतनी सारी चीजें मिलती हैं जो आपकी प्रिपरेशन को तैयार बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाता है। जैसे कि करंट अफेयर जो है मैं डेली बेसिस पे अपलोड करता हूँ हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में। इसके अलावा यहाँ पे आपको एमसीक्यूज और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे सबसे और बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल भी देखने को मिलता है। अब इतनी सारी चीज़ें मिल रही हैं आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे, तो डाउनलोड करना तो बनता है ना। तो मैंने आपका काम आसान कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल के वहां जाओ, डाउनलोड करो, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो। Thank you so much for watching this video till here. I will meet you in the next one. This is me Nadeem signing off.